हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Arpana और आप सब लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं शेयर करती हूं आप लोगों के साथ कुछ health tips, साथ ही हम बात करते हैं कुछ बीमारियों के बारे में, कैसे उनके सिम्टम्स के साथ डील किया जाए और homeopathy कैसे आपको मदद कर सकती है। तो दोस्तों, अभी है टाइम मॉर्निंग का, हेल्दी लिविंग का टाइम है और इस टाइम पे मैं आप लोगों के साथ इन्वेस्टिगेशंस के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर रही हूँ और आज हम लोग बात करेंगे ct scan के बारे में। तो इससे पहले कि ये टॉपिक मैं शुरू करूँ, आप लोगों से कहना चाहूँगी अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना बिल्कुल ना भूले, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो पब्लिश करती हूँ या मैं live Q&A सेशन में हूँ तो आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँच पाए और आप भी मुझे ज्वाइन कर सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक ct scan. तो ct scan का मतलब है कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफी, या इसको cat scan भी कहा जाता है, यानी कि Computerized Axial Tomography. तो इसमें होता क्या है, तो इसमें डिफरेंट पोजीशन में एक्सरेज लिया जाता है और फिर उन एक्सरेज को कंबाइन करके आपके बॉडी के अंदर ऑर्गन्स की एक क्लियर पिक्चर मिलती है। तो ct scan में आ, आप सोचिए जैसे कि एक अगर ब्रेड का लोफ है और आप उस ब्रेड को चाकू से काटते हैं तो आपको अंदर उसमें ऐसे क्रॉस सेक्शन से दिखते हैं। ठीक उसी प्रकार से ct scan में अगर आपके बॉडी को हम कंसिडर करें और उसको क्रॉस सेक्शंस में कट किया जाए तो अंदर से जैसा वो दिखेगा ऑर्गन, तो वही हमें ct scan में भी दिखता है। तो ct scan में एक्सरेज का इस्तेमाल होता है और डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन से जो पिक्चर्स हैं वो ली जाती है और फिर उसको जोड़कर देखा जाता है कि क्या आपके बॉडी में ऑर्गन्स में किसी तरह की परेशानी है या नहीं है। तो कई चीज़ें जो एक्सरे में हमें साफ नहीं दिखती है, सॉफ्ट टिश्यू स्पेशली, तो वो सीटी में हमें क्लियरली दिखता है, ct scan में क्लियरली दिखता है। जैसे लिम्फ नोड एनलार्जमेंट होती है, या अगर ब्रेन में किसी तरह का tumor वगैरह है और अगर stroke हुआ है और stroke के बाद अगर ब्लीडिंग हुई है ब्रेन में तो फिर कितनी ब्लीडिंग है, कहाँ पे है, तो उसका एक क्लियर पिक्चर मिलने के लिए ct scan करवाया जाता है। अगर हम गले की बात करें तो गले में लिम्फ लिम्फ नोड्स को देखने के लिए, लिम्फ नोड्स एनलार्जमेंट को साफ-साफ देखने के लिए ct scan का इस्तेमाल किया जाता है। साइनसेस को देखने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। स्पाइनल कॉर्ड में अगर डिस्क हर्निएशन है या स्पाइनल कनाल में कोई प्रॉब्लम है तो वो भी सीटी में साफ-साफ पता चलता है। अगर हम स्टमक की बात करें तो स्टमक में लिवर है, किडनी है, एड्रिनल ग्लैंड्स है, स्प्लीन है, पैनक्रियाज है, जो गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट है, तो इन सब का एक क्लियर पिक्चर हमें मिले, सॉफ्ट टिश्यूज़ ठीक से दिखे, तो इसके लिए सीटी, ct scan करवाने के लिए आपको कहा जा सकता है। तो ct scan कैसे करते हैं? ct scan एक टनल जैसी एक मशीन होती है जिसमें पेशेंट धीरे-धीरे उस मशीन के अंदर वो जाता है और अलग-अलग पोजीशंस में पिक्चर्स ली जाती हैं।
और ct scan करने से पहले आपको नॉर्मली हॉस्पिटल का कोई लूज़ गाउन पहनने के लिए दिया जाता है और किसी तरह का भी मेटालिक ऑब्जेक्ट यानी ज्वेलरी वगैरह नहीं होना चाहिए। अगर आपने कुछ ज्वेलरीज पहन रखी हैं या पेसमेकर लगा हुआ है या डेंटल कुछ इम्प्लांट्स हैं या कभी आपको चोट लगी थी, फ्रैक्चर वगैरह हुआ था और किसी तरह के नेल्स या प्लेट्स वगैरह हैं तो वो आपको इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए। अगर प्रेग्नेंट फीमेल है तो उनके लिए बेटर ऑप्शन एमआरआई है, क्योंकि प्रेगनेंसी में जो एक्सरेज होती हैं वो थोड़ा सा ग्रोइंग फीटस के लिए आ, आ, वो थोड़ा हार्मफुल हो सकता है, इसीलिए अगर प्रेगनेंसी है तो एमआरआई एक बेटर ऑप्शन है। सीटी को नॉर्मली कर सकते हैं या कई बारी कॉन्ट्रास्ट के साथ भी करते हैं, यानी कि आपको डाई इंजेक्ट किया जाता है आईवी कैनुला से और उससे डिफरेंट डिफरेंट पिक्चर्स लेते हैं। तो ct scan का प्रोसीजर 30 मिनट से लेके वन आवर तक हो सकता है और इसमें किसी तरह की परेशानी नहीं होती है, बट कई बारी डाई के वजह से हो सकता है थोड़ी सी खारिश या वॉमिटिंग, नोजिया इस तरह की फीलिंग हो। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन cat scan या ct scan के बारे में। अगर आप लोगों को कोई भी इसमें डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर मेरे से ज़रूर पूछ सकते हैं और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स, फैमिली सब लोगों के साथ, ताकि सब इसका बेनिफिट उठा सके। और अगर आप लोगों की कोई भी डाउट हो रिगार्डिंग एनी इन्वेस्टिगेशन, आप कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे बता सकते हैं। आप मेरे साथ सोशल नेटवर्क में कनेक्ट हो सकते हैं, जिसकी सारी डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इस वीडियो को देखने के लिए, मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सब लोगों का ढेर सारा धन्यवाद। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। और जैसा मैं हमेशा कहती हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.